फिल्म kalki 2898 ad से Amitabh Bachchan के किरदार से पर्दा उठते हुए उनका नया पोस्टर तैयार किया गया है। एक्टर ने खुद अपने सोशल मीडिया पर ये पोस्ट शेयर किया है। फैंस भी इस फिल्म को देखने के लिए काफी एक्साइटेड हैं। Amitabh Bachchan ने पोस्टर शेयर करते हुए लिखा, ये एक ऐसा एक्सपीरियंस रहा है जो इससे पहले कभी नहीं हुआ है। आपको बता दें कि इस तस्वीर में Amitabh Bachchan का लुक काफी दमदार और खूंखार है। आंखों में तेज, मुंह पर मिट्टी और चेहरे कपड़े से बंधे हुए हैं। इस लुक को देखकर यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि फिल्म कितनी रोमांचक और रहस्यमय होने वाली है। पोस्ट के साथ Amitabh Bachchan ने फिल्म का टीजर भी शेयर किया। टीजर में काफी अंधेरा दिखता है और Amitabh Bachchan के पूरे शरीर में कपड़े बंधे हुए नजर आते हैं। केवल उनकी आंखें खुली होती है। वो शिवलिंग की पूजा करते हुए नजर आते हैं और बोलते हैं, हाय I am राया। इसके बाद अश्वत्थामा बने Amitabh Bachchan के माथे से खून निकलता है और एक बच्चा कहता है, क्या तुम भगवान हो? जिसके बाद Amitabh Bachchan कहते हैं, अब मेरे अंतिम युद्ध का समय आ गया है। अमिताभ के अलावा इस फिल्म में दीपिका पादुकोण और प्रभास लीड रोल में नजर आएंगे। ये फिल्म 600 करोड़ के आसपास बन रही है। फिल्म इसी साल 2024 में रिलीज होने वाली है। हालांकि ऐसी रिपोर्ट आ रही है कि चुनाव के कारण इसकी डेट को आगे बढ़ा दिया गया है, लेकिन मेकर्स की तरफ से अभी तक इस बात की ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने नहीं आई है। अगर ऐसा हुआ तो दर्शकों को इस फिल्म के लिए अभी थोड़ा और इंतजार करना पड़ सकता है। तो आपको कैसा लगा अमिताभ का ये लुक, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ ही हमारे चैनल Raftaar को फॉलो करना ना भूलें।
ऐसे और भी वीडियोस को देखने के लिए अभी फॉलो करें हमारे चैनल Raftaar को।